गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, आज हम आपके लिए लेकर आए हैं B.Ed प्रवेश परीक्षा के जीके के पिछले साल के पूछे गए कुछ महत्वपूर्ण प्रश्न उसके व्याख्या के साथ। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर कीजिएगा। अगर आप चैनल पर नए हैं या अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन पर प्रेस कर लीजिएगा ताकि सारी वीडियो के नोटिफिकेशन आपको मिलते रहें। तो आइए शुरू करते हैं question number first. A brief history of time from the big bang to black holes नामक पुस्तक के लेखक कौन थे या फिर ये पुस्तक इनके द्वारा लिखी गई थी? तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर सी, जो कि है स्टीफन हॉकिंग्स। अब देखिए, अब न्यूटन की बात करते हैं, सर आइजैक न्यूटन की, तो इन्होंने भी क्या लिखा था, एक बुक लिखा था द प्रिंसिपिया, ये भी इनका एक बहुत फेमस फेमस बुक था। फिर अगर आइंस्टीन की बात करते हैं तो इनने क्या दिया था, थ्योरी ऑफ रिलेटिविटी, जो कि एक है E equal to M C square, ठीक है। और सी वी रमन की अगर बात करते हैं तो इनने 1926 में Indian journal of physics, Indian journal of physics. अब बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, जो कि है हमारा क्वेश्चन नंबर सेकंड। कलकत्ता कब स्थापित किया गया था? तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर ए 1690। और ये किनके द्वारा किया गया था? जॉब चार्नॉक। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, जो कि हमारा क्वेश्चन नंबर थर्ड, बैक्टीरियोफेज शब्द का प्रयोग किसने किया? देखिए बैक्टीरियोफेज, पहले तो इसकी अगर आंसर की बात करते हैं तो इसका आंसर है option number B Henry Hankin. अगर हम बात करते हैं बैक्टीरियोफेज का तो इसका मतलब ही होता है क्या, बैक्टीरिया खाने वाला, बैक्टीरिया खाने वाला मतलब एक ऐसा विषाणु या वायरस जो जीवाणुओं में प्रवेश करके बहुगुणन करते हैं, उन्हें बैक्टीरियोफेज कहते हैं। देखिए 1896 में हेनरी हैंकिन ने बताया था कि भारत में गंगा और यमुना नदियों के जल में कुछ हैजा के खिलाफ एक जीवाणुरोधी क्रिया हुई थी और यह बहुत ही बारीक फिल्टर से भी गुजर सकती थी। तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर बी। अब बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, जो कि है हमारा क्वेश्चन नंबर फोर। एची लक्ष्य संरक्षण के लक्ष्य को किस वर्ष तक प्राप्त करेगा? देखिए इसका जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर बी 2020। अब बात करते हैं एची टारगेट्स का कि एची टारगेट्स होता क्या है। तो देखिए बायोडाइवर्सिटी सेव करने के लिए, बायोडाइवर्सिटी को बचाने के लिए एक लक्ष्य सभी देश मिलकर एक 20 लक्ष्य निर्धारित करते हैं। 20 को एम टारगेट पूरा करते हैं और उसके लिए एक टारगेट डिसाइड किया जाता है कि इतने सालों में हम पूरा कर लेंगे, उसी को एची लक्ष्य बोला जाता है। अब बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, जो कि है हमारा क्वेश्चन नंबर फाइव। निम्नलिखित में से कौन सी शहर श्रीलंका की प्राचीन राजधानी थी? तो देखिए श्रीलंका की जो प्राचीन राजधानी थी तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, जो कि है कोलंबो। कोलंबो प्राचीन राजधानी थी, लेकिन अगर अभी प्रेजेंट की बात किया जाए तो अभी क्या है, अभी है श्री जयवर्धनपुरा कोटे। श्री जयवर्धनपुरा कोटे जो है वो अभी इसकी राजधानी है। और ये जो कोलंबो थी इसको प्राचीन राजधानी को अब क्या बना दिया गया है? कॉमर्शियल राजधानी बना दिया गया है। ठीक है, चलिए बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्स की तरफ। क्वेश्चन नंबर सिक्स है हमारा, जलवायु परिवर्तन पर संयुक्त राष्ट्र फ्रेमवर्क कॉन्वोकेशन 2018 में सम्मेलन 18 का सम्मेलन 24वां सत्र कहाँ आयोजित किया गया था? तो अगर 24वां सत्र, तो इस क्वेश्चन का जो सही जवाब होगा वो होगा कटोविस, पोलैंड। लेकिन अगर आपके साथ ये भी कोई पूछ दे कि कॉप 25 जो 2019 में हुआ है, ठीक है, वो कहाँ हुआ है? तो वो हुआ है मैड्रिड, स्पेन में। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, जो कि है हमारा क्वेश्चन नंबर सेवन। भारत को आत्मनिर्भर और एक स्व उत्पादक अर्थव्यवस्था के रूप में स्थापित करना किस पंचवर्षीय योजना का प्राथमिक लक्ष्य था? तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर सी, तृतीय पंचवर्षीय योजना। तृतीय पंचवर्षीय योजना कब था? उन्नीस सौ इकसठ से लेके उन्नीस सौ छियासठ तक। और इस योजना का असफलता का मुख्य कारण था क्या? भारत और चाइना के बीच जो युद्ध हुआ था उन्नीस सौ बासठ में, यही इस योजना का असफलता का सबसे प्रसिद्ध कारण या मुख्य कारण था। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, जो कि है हमारा क्वेश्चन नंबर एट। भारत में राज्यों की योजनाओं के लिए केंद्रीकृत सहायता के आवंटन का निर्धारण करने के लिए गाडगिल फार्मूला कब शुरू किया गया? गाडगिल फार्मूला जो शुरू किया गया था, इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर ए, जो कि चौथी पंचवर्षीय योजना। देखिए चौथी पंचवर्षीय योजना कब हुआ था? 1969 से लेकर 74 तक, ठीक है। और ये चौथी जिस तरह से तृतीय योजनाओं, तृतीय जो योजना था पंचवर्षीय योजना, उसका असफलता का मुख्य कारण था भारत चाइना युद्ध। तो ये जो चौथी पंचवर्षीय योजना है, इसकी असफलताओं का मुख्य कारण था बांग्लादेशी शरणार्थियों का आगमन। इस टाइम क्या हुआ था, बांग्लादेश से बहुत सारे बहुत सारे शरणार्थियों का आगमन हुआ था, यही इसकी विफलता का मुख्य कारण था। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, जो कि है हमारा क्वेश्चन नंबर नाइन। भारतीय संविधान की कौन सी अनुसूची में केंद्र और राज्यों के बीच शक्तियों का विभाजन है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर डी, यानी कि सातवीं अनुसूची में। अब देखिए अनुसूची वन की अगर बात करते हैं तो पहली अनुसूची में क्या है? राज्य एवं संघ शासित क्षेत्र का उल्लेख है, राग राज्य एवं संघ शासित क्षेत्र का उल्लेख। अगर दसवीं सूची की बात करते हैं तो दसवीं सूची में दल बदल है, और आठवीं सूची में करते हैं तो आठवीं सूची में क्या है? बाईस भाषाओं का उल्लेख है। चलिए अब बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, जो कि है हमारा क्वेश्चन नंबर टेन। वेल्स की राजधानी निम्नलिखित में से कौन सी है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर ए, कार्डिफ। ठीक है, अगर ये बात करते हैं एडिनबर्ग, तो ये जो एडिनबर्ग है वो किसकी राजधानी है? स्कॉटलैंड का। अगर बात करते हैं डबलिन की, तो डबलिन किसकी राजधानी है? आयरलैंड की। अगर बात करते हैं लंदन, तो लंदन इंग्लैंड की। ठीक है, चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, जो कि है हमारा क्वेश्चन नंबर टेन।
Question number eleven, Washington DC किस नदी के तट पर स्थित है? तो इसका जो सही आंसर है वो है पोटोमैक, यानी ऑप्शन नंबर बी। अगर बात करते हैं हम हडसन पे, तो हडसन पे भी एक बहुत इंपॉर्टेंट शहर बसा हुआ है, वो है न्यूयॉर्क। अगर बात करते हैं मिसिसिपी की, तो मिसिसिपी पे कौन सा है? सेंट लुइस, अमेरिका का। चलिए अब बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व की ओर। भारत के सत्तर सत्तरवें गणतंत्र दिवस के मुख्य अतिथि कौन थे? तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर ए, दक्षिण अफ्रीका के राष्ट्रपति सिरिल रामाफोसा। लेकिन अगर पूछा जाए कि इकहत्तरवें के कौन थे, तो इकहत्तरवें के थे ब्राजील के प्रेसिडेंट, ब्राजील के प्रेसिडेंट, और इनका नाम क्या था? जेयर बोलसोनारो, जेयर बोलसोनारो। ठीक है, बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, जो कि है हमारा क्वेश्चन नंबर थर्टीन। बुद्ध ने किस भाषा में उपदेश दिया था? तो बुद्ध ने अपना जो उपदेश दिया था वो दिया था पाली भाषा में, तो इसलिए इस इसका सही आंसर हो जाएगा ए। देखिए गौतम बुद्ध का, गौतम बुद्ध की अगर हम बात करते हैं तो इनका जो जन्म था वो हुआ था पाँच सौ तिरसठ बीसी में, कहाँ? लुम्बिनी में। इनकी मृत्यु कब हुई थी? इनकी मृत्यु हुई थी चार सौ तिरासी बीसी में कुशीनगर में। और अगर बात करते हैं कि अपना प्रथम उपदेश, तो ये अपना प्रथम उपदेश दिए थे सारनाथ में। और सर्वाधिक अगर पूछा जाए कि सर्वाधिक उपदेश कहाँ दिए थे, तो सर्वाधिक उपदेश दिए थे श्रावस्ती में, श्रावस्ती में। ठीक है, चलिए, और इन्हें एक चीज़ और याद रखिएगा कि बुद्ध को लाइट ऑफ एशिया भी या फिर तथागत भी कहा जाता है। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, जो कि है हमारा क्वेश्चन नंबर फोर्टीन। दिल्ली सल्तनत के आक्रमण के कारण, आ, किस कारण से दिल्ली दिल्ली सल्तनत किसके आक्रमण के कारण वास्तव में समाप्त हो गया था? तो इसका जो सही ऑप्शन होगा वो होगा ऑप्शन नंबर बी, बाबर। देखिए दिल्ली सल्तनत का अगर हम टाइम की बात करते हैं तो दिल्ली सल्तनत कब से कब था? बारह सौ से लेकर पंद्रह सौ छब्बीस तक। उस समय कुल दिल्ली सल्तनत पे पांच वंश ने शासन किया। पहला गुलाम, दूसरा खिलजी, तीसरा तुगलक, चौथा सैयद और पांचवा लोदी। और ये जो लोदी था, यही लोदी वंश का जो अंतिम शासक था वो कौन था? इब्राहिम लोदी। और इसी के बाद क्या होता है, दिल्ली सल्तनत का पतन हो जाता है और इसके बाद सत्ता किसके हाथ में चली जाती है? मुगलों के हाथ में चली जाती है। और मुगल साम्राज्य का संस्थापक कौन था? बाबर। तो इसका सही आंसर होगा बाबर। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन। हैदराबाद में चार मीनार का निर्माण किसने करवाया था? तो हैदराबाद में इसका जो सही आंसर होगा वो होगा option number B, Quli Qutub Shah. Quli Qutub Shah, इसका नाम था मोहम्मद कुली कुतुब शाह। और ये क्या था, पंद्रह सौ इक्यानवे में हैदराबाद शहर का निर्माण करवाया था। ठीक है, और उसके बाद अपनी राजधानी को भी हैदराबाद स्थापित कर लिया था और उसी के बाद स्मारक के रूप में ये चार मीनार का निर्माण करवाया था।
चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर 16। बंगाल का पहला गवर्नर जनरल कौन गवर्नर जनरल कौन था? तो इस अब इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा जो होगा option number D, Lord Warren Hasting. देखिए अगर बात करता है प्रथम गवर्नर जनरल का तब तो होगा वॉरेन हेस्टिंग, लेकिन अगर बात करता है कि प्रथम गवर्नर का तो गवर्नर कौन होंगे? Robert Clive, Robert Clive. और फिर रेगुलेटिंग एक्ट कितना? रेगुलेटिंग एक्ट 1773, इसी के अनुसार क्या हुआ था, बंगाल के गवर्नर को गवर्नर जनरल कहा जाने लगा था। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं जो कि हमारा क्वेश्चन नंबर 17। वंदे मातरम पहली बार भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के कौन से अधिवेशन में गाया गया था? तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर सी 1896। इसी अधिवेशन में, यह अधिवेशन हुआ कहाँ था? कलकत्ता में। और इसकी अध्यक्षता कौन किए थे? इसकी अध्यक्षता किए थे रहमतुल्ला सयानी। एक क्वेश्चन और इससे रिलेटेड ये भी पूछा जाता है कि जनगण मन को सर्वप्रथम कब गाया गया था? तो जनगण मन को सबसे पहले गाया गया था 1911 के कलकत्ता अधिवेशन में, और इसकी अध्यक्षता किए थे बिशन नारायण दत्त। तो अगर वंदे मातरम पूछा जाए तो अठारह सौ छियानवे में कलकत्ता अधिवेशन में अध्यक्षता किए थे रहमतुल्लाह सयानी, और अगर जनगण मन पूछा जाए तो उन्नीस सौ इक्यानवे ग्यारह के कलकत्ता अधिवेशन में और उसकी अध्यक्षता किए थे बिशन नारायण दत्त। अब नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं जो कि है हमारा क्वेश्चन नंबर 18। मोहनदास करमचंद गांधी कब महात्मा गांधी बने थे, मतलब कब उनको गांधी कह के संबोधित किया गया था? तो सबसे पहले देखिए हुआ क्या था कि 12 अप्रैल 1919 को, कब? 12 अप्रैल 1919 को रविंद्रनाथ टैगोर एक पत्र लिखे थे और उसी में पहली बार इनको बोला गया था। देखिए चंपारण सत्याग्रह कब हुआ था? 1917 में। रॉलेट एक्ट 1919, असहयोग आंदोलन 1920 और चौरी चौरा कांड 1922। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं जो कि हमारा क्वेश्चन नंबर 19। निम्नलिखित में से किस ग्रह को मॉर्निंग स्टार के नाम से भी जाना जाता है? तो देखिए जो मॉर्निंग स्टार है उसी को इवनिंग स्टार भी कहा जाता है, मतलब भोर का तारा और सांझ का तारा दोनों एक ही ग्रह को कहा जाता है। और इसका जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर सी यानी शुक्र ग्रह। इसी को का, क्या कहा जाता है? भोर का तारा भी, सांझ का तारा भी, इसके साथ साथ ये क्या है, सबसे गर्म ग्रह भी यही है शुक्र ही, सबसे चमकीला ग्रह भी यही है, और इसको साथ ही साथ एक और चीज़ कहा जाता है पृथ्वी की भागनी ग्रह। चलिए अब अगर बात करते हैं बुध की, तो बुध को क्या बोला जाता है? बुध को बोला जाता है सबसे छोटा ग्रह यही है बुध।
और इस बुध का कोई उपग्रह भी नहीं है। और ये क्या है, सूर्य के सबसे नज़दीक है। चलिए अब बात करते हैं अगर मंगल की, तो मंगल क्या है, मंगल को लाल ग्रह बोला जाता है और इसके दो उपग्रह भी हैं, दो उपग्रह भी हैं, एक को बोला जाता है फोबोस और एक को डीबोस, डी मो स डिमोस, ठीक है। अगर बात करते हैं बृहस्पति की, तो बृहस्पति को बोला जाता है क्या, ये सौरमंडल का सबसे बड़ा ग्रह है, बृहस्पति सौरमंडल का सबसे बड़ा ग्रह। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, जो कि है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी। निम्नलिखित में से भारत ने फ्रांस का कौन सा अधिग्रहण कर लिया, कौन सा जगह अधिग्रहण कर लिया? तो इसका जो सही ऑप्शन होगा वो होगा ऑप्शन नंबर सी, यानी यानम। अब देखिए ये जो यानम था ये पहले फ्रांसीसी उपनिवेश था, लेकिन इसको उन्नीस सौ चौंसठ में भारत में विलीन कर दिया गया है और ये अभी क्या है, एक पुडुचेरी का जिला है, यानम एक पुडुचेरी का जिला है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन, मुद्रा स्फीति का कारण क्या है? तो इसका जो होगा सही आंसर वो होगा धन की आपूर्ति में वृद्धि और उत्पादन में गिरावट, यानी ऑप्शन नंबर सी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, जो कि है हमारा क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू, वैज्ञानिक प्रक्रिया का महत्वपूर्ण पहलू क्या है? तो इसका परिकल्पना है, जैसे जैसे परिकल्पना होगा वैसे वैसे ही क्या होगा, कोई भी चीज़ का इन्वेंशन होगा। तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा option number A. Next question की तरफ बढ़ते हैं, जो कि है हमारा क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री, मनुष्यों में बड़ी आंत मुख्य रूप से क्या करती है? तो देखिए इसका जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर ए, अवशोषण। अब ये बड़ी आंत जो होती है, बड़ी आंत, बड़ी आंत में जनरली क्या होता है, पानी अवशोषित होता है, ठीक है। लेकिन अगर हम बात करते हैं छोटी आंत की, तो छोटी आंत में क्या होती है, मिनरल, विटामिन, ये सब अवशोषित होता है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर, अम्लीय वर्षा इसलिए होती है क्योंकि, इसका जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर बी, जीवाश्म ईंधन के जलने से वातावरण में कार्बन, नाइट्रोजन और सल्फर के ऑक्साइड निकलते हैं, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, जो कि हमारा क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव, ऑटोट्रॉफिक जीवों में शामिल है। ऑटोट्रॉफिक का मतलब क्या होता है? इसका जो पहले सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर सी, हरे पौधे और कुछ जीवाणु। देखिए ऑटोट्रॉफिक का मतलब ही होता है स्वपोषी। तो प्लांट जितने भी पौधे जो होते हैं वो सब स्वपोषी होते हैं, लेकिन जो बैक्टीरिया होते हैं वो दो टाइप के होते हैं, ठीक है। एक होता है ऑटोट्रॉपिक और एक होता है हेट्रोट्रॉपिक। तो कुछ बैक्टीरिया ही होते हैं, तो इसलिए ये कुछ वाला होगा, समस्त जीवाणु नहीं होंगे, और ये कुछ वाला ऑप्शन होगा, मतलब हरे पौधे और कुछ जीवाणु। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, जो कि है हमारा क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स, पानी में अल्कोहल की घुलनशीलता का कारण क्या होता है? तो ये इसका जो ऑप्शन होगा वो होगा हाइड्रोजन बॉन्डिंग के कारण पानी में अल्कोहल की घुलनशीलता होती है। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, जो कि है हमारा क्वेश्चन नंबर 27। निम्नलिखित में से किसमें सबसे अधिक परमाणु संख्या किसका है? सबसे अधिक अगर परमाणु संख्या की बात कर रहा है तो इसका ऑप्शन नंबर हो जाएगा डी, यानी फ्लोरीन। देखिए एन क्या है? नाइट्रोजन, और इसका कितना होता है? सेवन। ओ की अगर बात करते हैं तो वो क्या है? ऑक्सीजन, और इसका कितना होता है? एट। सी की बात करते हैं कार्बन, कार्बन का कितना होता है? सिक्स। और एफ फ्लोरीन, और इसका कितना होता है? नौ। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, जो कि है हमारा क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी एट। और क्यों आर्कियोप्टेरिक्स जीवाश्म अवशेष की एक डॉट के बीच एक कड़ी है, तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, यानी सरीसृप और पक्षी। ये देखिए होता क्या है, ये जो है वो है क्या, ये पहला ज्ञात पक्षी इसको बोला जाता है, पहला ज्ञात पक्षी यही है, और ये सरीसृप और पक्षी के बीच के बीच की कड़ी है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, जो कि है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी नाइन। भारत में प्रत्येक वर्ष 28 फरवरी को राष्ट्रीय विज्ञान दिवस मनाया जाता है, क्यों? तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर ए, रमन प्रभाव की खोज को चिन्हित करने के लिए। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, जो कि है हमारा क्वेश्चन नंबर थर्टी। एमआरआई का अर्थ क्या है? तो एमआरआई का अर्थ, इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। देखिए एमआरआई को बोलते क्या है, एमआरआई को बोलते हैं मैग्नेटिक रिजोनेंस इमेजिंग। इसका मतलब क्या है? चुंबकीय अनुनाद इमेजिंग। और ये यूज किस लिए किया जाता है? शरीर के अंदर के अंगों का फोटो लेने के लिए, इंटरनल स्ट्रक्चर कोई भी बॉडी का होता है उसके फोटो लेने के लिए हम लोग एमआरआई करवाते हैं या एमआरआई का यूज होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, जो कि हमारा क्वेश्चन नंबर थर्टी one, gun metal में शामिल है। इसका जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर डी। अब देखिए गन मेटल में होता क्या क्या है, गन मेटल में होता है किस किस चीज़ मिला के एलॉय बनता है? कॉपर, टीन और जिंक। इसमें कॉपर जनरली 88% टू 90% के आसपास होता है, टीन जो होता है 8 से 10% होता है, और ये जो जिंक होता है वो 2 से 4% के बीच में होता है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर 32। निम्नलिखित में से कौन सा एक भौतिक परिवर्तन नहीं है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर डी। अब देखिए भौतिक परिवर्तन और रासायनिक परिवर्तन क्या होता है। भौतिक परिवर्तन वो होता है जिसमें कि वो जो कोई भी सबस्टांस होता है वो अपनी पुरानी अवस्था में आ जाता है, उसको भौतिक परिवर्तन कहते हैं। और रासायनिक परिवर्तन में होता है कि वो अपनी पुरानी अवस्था में नहीं आ पाता, उसको रासायनिक परिवर्तन कहते हैं। तो ये जो एलपीजी गैस है इसको अगर आप एक बार बर्न कर दीजिएगा, इसका एक बार दहन हो जाएगा तो वो पुरानी अवस्था में नहीं आएगा, इसलिए ये भौतिक परिवर्तन नहीं है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, जो कि हमारा क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री। अंतर्राष्ट्रीय जैविक विविधता के लिए अंतर्राष्ट्रीय दिवस कब मनाया जाता है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, 22 मई। अब देखिए अगर बात कर लेते हैं 2 फरवरी की, तो 2 फरवरी को क्या मनाया जाता है? 2 फरवरी को मनाया जाता है विश्व आर्द्र भूमि दिवस।
बाईस मार्च की अगर बात करते हैं तो बाईस मार्च को मनाया जाता है विश्व जल दिवस। और बाईस अप्रैल को क्या मनाया जाता है? पृथ्वी दिवस। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, जो कि है हमारा question number thirty four, deoxy ribonucleic acid क्या नहीं रखता है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, यानी यूरासिल। देखिए ये जो एसिड है वो जनरली चार चीज़ों से अलग अलग वस्तुओं से मिलकर बना हुआ होता है, जिसको हम लोग क्या बोलते हैं? न्यूक्लियोटाइड कहते हैं। और ये जो न्यूक्लियोटाइड होता है इसमें क्या होता है, चार चीज़ जो होते हैं वो है एडिनिन, गोवानिन, थाइमिन और साइटोसिन, यही चार चीज़ होता है। ठीक है, तो ये जो यूरासिल होता है ये नहीं होता है, इसके जगह पे क्या होगा? साइटोसिन होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, जो कि हमारा क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव, किस प्रक्रिया के माध्यम से युग्मक का निर्माण होता है? तो इसका जो सही आंसर होगा, युग्मक होता क्या है? युग्मक जनरली है क्या? युग्मक क्या है? जनन कोशिका को हम लोग युग्मक कहते हैं। तो इसका जो निर्माण होगा वो होगा ऑप्शन नंबर सी, सूत्री विभाजन से। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, जो कि हमारा क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स, निम्नलिखित में से कौन सा विटामिन पानी में घुलनशील है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा option number C, vitamin B और सी। देखिए विटामिन बी और सी जो है वो जल में घुलनशील होता है, और ए, डी और के जो विटामिन होता है वो वसा में घुलनशील होता है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, जो कि हमारा थर्टी सेवन। थर्टी सेवन क्या रहा है, निम्न में से अधिकतम द्रव्यमान किसका होता है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, न्यूट्रॉन। अब देखिए इलेक्ट्रॉन का कितना होता है द्रव्यमान? इलेक्ट्रॉन का होता है, अगर आप मान लीजिए तो zero point zero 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 five four nine M U होता है इसका। अगर न्यूट्रॉन की बात करते हैं तो कितना है, one point zero zero eight six seven होता है इसका। हाइड्रोजन न्यूक्लियस की बात करते हैं तो one point zero zero seven eight three होता है इसका। और अगर प्रोटॉन की बात करते हैं तो इसका one point zero zero seven two eight होता है। ठीक है, तो सबसे अधिक किसका हो गया, न्यूट्रॉन का हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, जो कि हमारा क्वेश्चन नंबर थर्टी एट, अब तक प्रस्तावना में कितनी बार संशोधन किए गए हैं? तो प्रस्तावना में इसका जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर ए, केवल एक बार संशोधन किया गया। और वो कब किया गया था? बयालीसवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ छिहत्तर में। और इसी के अंदर इसमें तीन शब्द जोड़े गए थे, जो तीन शब्द कौन सा था? समाजवाद, पंथ निरपेक्ष और राष्ट्र की अखंडता। और इसको प्रस्तावना को कहा क्या जाता है? प्रस्तावना को संविधान की कुंजी भी कहा जाता है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, जो कि हमारा क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन, भारत में वित्तीय आपातकाल की घोषणा आज तक कितनी बार की गई है? तो इसका जो सही ऑप्शन होगा वो होगा ऑप्शन नंबर डी, यानी कभी नहीं। देखिए भारत में तीन तरह के आपातकाल लगते हैं। एक क्या होता है, एक राष्ट्रीय आपात, एक राष्ट्रपति शासन और एक वित्तीय आपात। तो ये जो राष्ट्रीय आपात है ये तीन सौ बावन अनुच्छेद के तहत, ये तीन सौ छप्पन के तहत और ये तीन सौ साठ के तहत। ये जो राष्ट्रीय आपात है, राज्य में राष्ट्रपति शासन तो बहुत बार लग चुका है। ये जो तीन सौ साठ के तहत वित्तीय आपात है जो आज तक नहीं लगा है, और ये जो राष्ट्रीय आपात है जो आज तक तीन बार लग चुका है, एक उन्नीस सौ बासठ में, एक उन्नीस सौ इकहत्तर में और एक उन्नीस सौ पचहत्तर में। उन्नीस सौ बासठ में जो लगा था भारत चाइना युद्ध के समय, उन्नीस सौ इकहत्तर में लगा था भारत पाकिस्तान युद्ध के समय और उन्नीस सौ पचहत्तर में लगा था आंतरिक अशांति के नाम पर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, जो कि हमारा लास्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर फोर्टी, लक्षद्वीप में कितने द्वीप समूह हैं? तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर ए, सत्रह द्वीप समूह है। देखिए लक्षद्वीप की अगर हम बात करते हैं तो लक्षद्वीप क्या है, सबसे छोटा केंद्र शासित प्रदेश है हमारा, सबसे छोटा केंद्र शासित प्रदेश लक्षद्वीप है। लक्षद्वीप की अगर राजधानी की बात करते हैं तो राजधानी कहाँ है, कावरत्ती है। ठीक है, थैंक्स फॉर वॉचिंग। अगर वीडियो आप लोगों को पसंद आया होगा तो लाइक ज़रूर कीजिएगा, वीडियो कैसा आप लोगों को लगा कमेंट ज़रूर करके बताइएगा, और अगर अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा।